सीमा वर्ती केंद्र शासित प्रदेश लद्दाक अपनी भागोलिक स्थितियवं कठिन मौसम की वज़से दुनिया के सबसे कठिन इलाकों में भी जाना जाता है। विगत एक दशक से राष्ट्र ने माननिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी के गतिशीन नेत्रित में नकेवल विरोधियों के नापाक एरादों पर काबू पाने के लिए सक्रिय दृष्टिकोन अपनाया है बलकि सीमा पर बुनियादी धाचे के निर्मान की गति को भी पढ़ावा दिया है बॉडरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सड़के पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है मनाली और लेह की बीच निर्माना भीन निमू पदम दार्चा रोट पर शिंकुला दर्रे पर 4800 मीटर की उचाई पर दुनिया की सबसे उची शिंकुला सुरंग के निर्मान की मन्जूरी भारत सरकार की सक्रिय पहलों में से एक है सीमा सडक संगठन को इस महत्वा कांची परियोजना के कारियान वेंड की जिम्मेदारी सौपी गई है 4.109 किलो मीटर लंबी शिंकुला सुरंग शिंकुला दर्रे को बाइपास करेगी जो हर साल 4-5 महीनों के लिए 15-20 फिट वर्फ से ठका रहता है ये सौरंग ट्विन ट्यूब होगी तथा इसमें हर 500 मीटर पर प्रस पैसेज उपलब कराए जाएंगे इस सौरंग के निर्माण से 4 किलो मीटर यात्रा की दूरी और 30 मिनट की समय में कमी आएगी आज शेंकुला टनल का निर्माण कार्य माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलो द्वारा प्रथम विस्फोट के साथ शुरू किया जाएगा अपने रणनीतिक सेन महत्व के अलावा यह सौरंग लद्दाख को हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रधान करेगी और हिमाचल प्रदेश तथा लद्दाख में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देगी शिंकुला सुरंग का निर्माण भारत के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के विकसित थारत और आत निर्भर भारत के सपने को साकार करने की दिशा में एक बड़ा कतम होगा